नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है Ap sabhi Ka. बहुत ही अच्छी वैकेंसी अभी आई हुई है, तो सभी लोग वीडियो पर बने रहे। साथ में अगर आपने channel को subscribe नहीं किया हो तो channel को subscribe कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं क्या है वैकेंसी। तो वैकेंसी जो आई है दोस्तों वो आई है SSC के माध्यम से, और SSC ने जो वैकेंसी दी है, ये जो वैकेंसी है SSC Selection Post-X requirement 2022 के जो है ऑनलाइन फॉर्म चालू हो चुके हैं। पोस्ट जो अपडेट हुई है 12 मई 2022 को, यानी कि पाँच इक्यावन पी एम पर जो है ये अपडेट हुई है। तो सभी लोग बिल्कुल अच्छे से वीडियो पर बने रहिए, है ना। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने जो है एडवर्टाइजमेंट इसका जारी किया है। देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा रखा है कि staff selection commission SSC has released the advertisement for the requirement to be held on matric, inter and graduate level selection post X, है ना। मतलब इन तीनों लेवल की है ना, टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है इसके माध्यम से। तो चलिए देख लेते हैं इससे रिलेटेड महत्वपूर्ण चीज़ें क्या-क्या हो सकती है, है ना। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट की अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन जो फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं वो होने वाले हैं 12/5/2022 से, है ना। Last date for apply online यहाँ पर अभी दे नहीं रखी है, है ना। सॉरी, लास्ट डेट जो है 13/6/2022 से अप टू ग्यारह पी एम ओनली, मतलब 11 बजे से पहले आप जो है फॉर्म डाल पाओगे, है ना। 12 बजे रात का इंतज़ार ना करें सभी लोग, मतलब 12 से लगाकर 13/6 यानी कि कुल मिला के एक महीने तक आप इसका फॉर्म डाल सकते हैं। लास्ट डेट एग्ज़ाम फीस की है 15/6/2022, लास्ट डेट ऑनलाइन पेमेंट की है 18/6/2022, है ना। सीबीटी एग्ज़ाम डेट यानी कि सीबीटी फर्स्ट की जो एग्ज़ाम डेट होगी वो रहेगी अगस्त, यानी कि दोस्तों इसकी अगस्त में जो है एग्ज़ाम रहेगी। Admit card available before exam, मतलब एग्ज़ाम से पहले आपके जो है एडमिट कार्ड हो जाएंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, यहाँ पर अगस्त 2022 में इसकी जो है एग्ज़ाम होने वाली है। तो सभी लोग जो है बिल्कुल अच्छे से अपनी तैयारी को जारी रखिए, है ना। साथ में देख लेते हैं हम फीस का क्या मैटर है। तो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की फ़ीस 100 रुपये है यहाँ पर, है ना। एससी और एसटी की जो फीस है यहाँ पर कोई फीस नहीं है। ऑल कैटेगरी फीमेल के यहाँ पर फीस नहीं है, है ना। तो आप स्पष्ट रूप से जानकारी को जो है देख लीजिएगा। इसके अलावा एज की अगर हम बात करें तो एज यहाँ पर देखी जाए तो है ना 1/1/2022 से काउंट होगी। मिनिमम एज आपकी जो है 18 होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 30 वर्ष होनी चाहिए पोस्ट वाइज, ठीक है। For post wise age limit details read to full notification, मतलब किसको कितनी छूट है इसके लिए आप नोटिफिकेशन जो है पढ़ सकते हैं। नोटिफिकेशन के लिए आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए दोस्तों, वहाँ पे हम नोटिफिकेशन जो है इसका शेयर कर देंगे, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से भी जो है जुड़ जाइए। इसके अलावा अगर हम बात करें नंबर ऑफ पोस्ट की, टोटल की कितनी जो है पोस्ट इसमें दे रखी है, तो यहाँ पर पोस्ट आई है 2065 पोस्ट। अच्छी पोस्ट है, ज़्यादा कम भी नहीं है, ज़्यादा ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन नॉर्मल पोस्ट है, है ना। तो सभी लोग इसमें फॉर्म अवश्य डालें। इसके अलावा हम देख लेते हैं क्या क्या यहाँ पर एलिजिबिलिटी है अलग-अलग पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर सिलेक्शन पोस्ट एक्स लेवल की यहाँ पर है ना eligibility, selection post eligibility. Matric के लिए यहाँ पर टेंथ हाई लेवल है ना, high school exam in any recognise board से होना चाहिए आपका। इंटरमीडिएट यानी टेंथ प्लस टू यानी बारहवीं आपका होना चाहिए किसी भी बोर्ड से, है ना, तो इसमें आप फॉर्म डाल पाओगे। ग्रेजुएशन लेवल में आपकी बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए, है ना, किसी भी स्ट्रीम में आपने जो है बैचलर डिग्री यानी कि B A, B S C, B com ये आपने जो है कर रखे। इसके अलावा दोस्तों मैं और अच्छी चीज़ें बता देता हूँ आपको, इसका साथ में सिलेबस भी बता देता हूँ कि क्या इसका जो है सिलेबस रहेगा। तो यहाँ पर सिलेबस जो रहेगा हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा। हंड्रेड क्वेश्चन में जो है आपका जनरल इंटेलिजेंस का यहाँ पर पच्चीस नंबर का क्वेश्चन रहेगा, है ना, नंबर इसका जो है पचास रहेगा, है ना। जनरल अवेयरनेस यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, है ना। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो है यहाँ पर बेसिक अर्थमेटिक स्किल जो है पच्चीस रहेगी और इंग्लिश लैंग्वेज भी जो है यहाँ पर पच्चीस रहेगी। कुल मिला के आपका सारी चीज़ें, है ना, general intelligence, general awareness, quantitative aptitude और इंग्लिश लैंग्वेज जो है पच्चीस पच्चीस नंबर का रहेगा और पेपर जो है आपका दो सौ नंबर का होने वाला है। अगला देख लीजिए यहाँ पर, है ना, टोटल ड्यूरेशन यहाँ पर आपके पास साठ मिनट रहेगा। अस्सी minute for candidate eligible for scribes and as per, है ना, पैरास एट पॉइंट वन या से एट पॉइंट टू, मतलब जो लोग जो है दिव्यांग रहेंगे उनके लिए यहाँ पर छूट रहेगी, लेकिन बाकी लोगों के लिए साठ मिनट यानी कि एक घंटा आपके पास समय रहेगा, है ना। There will be negative marking of zero point five zero marks for each wrong answer, मतलब कि आपका इसमें पॉइंट फाइव जीरो का यहाँ पर माइनस मार्किंग रहेगा, है ना। तो सभी लोग ध्यान से इसका नोटिफिकेशन और आराम से आप लोग पढ़ लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल पर जो है नोटिफिकेशन मैं भेज दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगली महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।